नमस्कार फ्रेंड्स ब्रिंदाबन की धर्ती पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त अनिल और आप देख रहे हैं मुंबैकर अनिल ब्लॉग पिछले वीडियो में मैंने आपको बरसाने के कीर्ती मंदिर, कुशल बिहारी मंदिर और राधारानी जी के मंदिर के दर्शन करवाए आज के वीडियो में आप देखेंगे व्रिंदाबन इस्थित विश्व प्रसित प्रेम मंदिर जिसकी सुंदर बनावट रंग विरंगी रोशनी और लेजर लाइट की सजावट और संगीत की ताल पर थिरक्ते पवारों को देखकर आप भी जूम उठेंगे तो चलिए चलते हैं सिधे प्रेम मंदिर में रंग विरंगी रोशनी में नहाया हुआ प्रेम मंदिर देखिए कितना सुंदर मंदिर है वाँ वाँ बहुँ सुंदर लोगों की कैसी भीड उमर पड़ी है मंदिर मंदिर देखिए छड़ छड़ में कैसे रंग बदलता रहता ह मंदिर का प्रवेश द्वार आगे है इस तरह से देखिए मंदिर काफी भड़ रूप से बनाया गया है सफेद मार्वल का बनाया गया है और मार्वल पर बारीक नक्यासी की गई है देखिए मंदिर के भीदर कितनी भीड है जो ब्रिंदवन घूमने आता है तो प्रेम मंदिर को जरूर देखता है नागर साइली में निर्मित प्रेम मंदिर के चवण एकड के बिश्त्रित परिशर में प्रवेश करते ही देखने को मिलती है सुन्दर फुलवारिया जो रंग बिरंगी फूलों से गुलजार रहती है और बाए हाथ की तरफ भगवान श्री कृष्ण की कालिया नाग के ऊपर निर्त करती हुई जाकी प्रस्तुत की गई है वैसे तो प्रेम मंदिर दिन भर खुला रहता है पर रात के समय रंग बिरंगी रोष्णी और लेजर लाइट की सजावट से मंदिर जगमगा उठता है और इसकी सुन्दरता निखर जाती है प्रेम मंदिर भगवान श्रीकृष्ण और राधा जी तथा भगवान श्री राम चंद्र जी यूम सीता जी को समर्पित है इसलिए मंदिर परिशर में अनेक जगह पर इनसे सम्मंधित जाक्मिया प्रदर्शित है यहां पर रासलेला दिखाई जा रही है देखिए भगवान स्रीकृष्ण अनेको रूप रख करके हर एक गोपियों के साथ नित्य कर रहे हैं देखिए हर जगह पर एक गोपी है और पिस्ट भगवान है देखिए भगवान में अनेको रूप धारन की हुए है और सब के कारण इंद्र भगवान में जोरदार बारिश करना चुरू कर दिया था जिसके कारण भगवान में गोपरधर परवत को अपनी करंगणी पेवाय हां की उठा लिया था यह को यह कितना सुंदर दृष्ट यहां पर दिखाई पड़ रहा है देखिए नीचे सब गॉलबाल बर्षात से बचे हुए हैं सब्धाये बर्षात से बचने के लिए परवत के निचे सरण ले ली है और उपर देखिए बबर्षन परवत का सुंदर दृष्ट से दिखाई पड़ रहा है रहा है और यह दिखिए बीच में खिश्भवान खड़े हैं और अपने बाएं हांत सिर्फियों से दि उपर उठाये हुए है सरिखिश्ञ भगवान की लीला की जाकी में केसो अर। उर्जुन के सार्थी बने हुए हैं ऑर उन्हें गीता की वैदेश दे रहे हैं उनके मन का आशात दूर करने के लिए दोस्तों प्रेम मंदिर में भगवान के दर्शन के अलावा जो सबसे अच्छी चीज होती है वह है यहां पर होने वाला म्यूजिकल फाउंटें शो जिसे देखकर अइसा लगता है मानों इंद्र लोग की नित्य अंगनाएं स्वयंग ब्रिंदाबन में अवतरित होकर अपना नित्य प्रस्तुत कर रही हूँ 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 लोग क् बड़्यो को जाँ भी काथ में दो उनर आजा आजा नाथे आजा मेरी नाथे आजा आजा नाथे आजा मेरी नाथे आजा आकतर नाथे आले आजा नाथे आजा नादे आजा स्थे हुआ हुआ है क्यों आप भी जूम इठे ना आनंद आया ना मुजिकल फाउंटेन सो देख करके तो चलिए भगवान के दर्सन भी कर लेते हैं दोस्तों प्रेम मंदिर परिसर में मुख्ष प्रेम मंदिर का निर्माण इटेलियन मार्बल से किया गया है जिस पर बहुत ही कलात्मक कारीगरी की एक से बढ़कर एक सुन्दर डिजाइन बनाई गई है इस मंदिर का निर्माण जगद गुरु कृपाल जी महराज ने करवाया है दोस्तों मंदिर के भीतर की सजावट और मूर्तियों की सुन्दरता इतनी रमडी है कि लोग एक टक निहारते ही रहते हैं कोई वहां से हटना ही नहीं चाहता है दोस्तों राधा मुहन के दर्सन करके मंदिर से बाहर निकल कर मंदिर की सुन्दरता और मंदिर की बाहरे दिवारों पर बने भगवान स्रीकुष्ण की लीला के चित्र के दर्सन भी किये मंदिर से बाहर निकलते समय भगवान राम के रामेश्वरम में शुविलिंग स्थापित करने का और राजा दसरत के चार पुत्रों भगवान राम, लक्षमन, भरत और सतुर्गन के जन्म का द्रिश्य प्रदर्शित किया गया है राम, नौमी, महोत्सों के उपलक्स में प्रसाद बितरन, यहां प्रसाद मिल रहा है, देखिए, प्रसाद बाता जा रहा है रादे, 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 रादे चलिए दर्सन भी हो गए भगवान के, और प्रसाद भी मिल गया है, देखिए, प्रेम मंदिर प्रसाद झाल